Hello and नमस्कार सभी को, मैं हूं अदिति और स्वागत है आपका मेरी किचन में। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं मिर्च के अचार की रेसिपी। तो यहाँ सबके यहाँ पे अलग अलग तरीके से बनता है। तो यहाँ पर जो मेरे घर पे बनता था, हमारी मम्मी जैसे बनाती थी, उस तरीके से मैं आपके लिए ये रेसिपी लेकर आई हूँ। तो ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी मिर्च के अचार की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए और मेरे वीडियो को फुल वॉच कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मिर्च का अचार बनाना।
तो यहाँ पर मैंने ली है ये हरी मिर्च। तो यहाँ मैंने इनको अच्छे से धो लिया था और इनको बिल्कुल सुखा लिया था, इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। तो मैंने इन्हें पहले अच्छे से एक दो बार पानी से अच्छे से धो लिया। इसके बाद में इसको सुखा के अच्छे से रख दिया था, बिल्कुल इनमें पानी नहीं रह गया था। उसके बाद में हम इन्हें काट लेंगे। तो यहाँ मैं इससे बीच से काट दे रही हूँ। तो ऐसे मैं इसके दो भाग में इसको काट रही हूँ। आप चाहें तो इसके 4 पीस भी कर सकते हैं, मैंने इसे 2 पीस में काटा है। तो यहाँ ऐसे करके मैं सारी मिर्च को ऐसे काट लूँगी क्योंकि ये थोड़ी सी तीखी है। अगर आपके पास कम तीखी वाली है तो उसका भी बहुत अच्छा अचार बनता है। यहाँ पर मैंने ये तीखी वाली ली है तो मैं इसका अचार बना रही हूँ, ये भी बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर इसे मैं ऐसे काट लूँगी कैंची से। तो यहाँ पर मैंने सारी मिर्च को ऐसे काट लिया है, आप देख सकते हैं। मैंने इसे 2 भाग में काटा है, आप चाहें तो इसके 4 पीस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो मिर्च है कट के रेडी है। अब हम इसके लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। तो ये बहुत ही जल्दी अचार बनके तैयार होता है। आप इस अचार को 10 मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी मिर्च जो है कट के रेडी हो गई। अब इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं ये राई, जिसको सरसों बोलते हैं, तो उसका जो छिक्कल होता है उसको मैंने निकाल दिया था। तो ये पीली वाली सरसों है, उसको मैंने 4 चम्मच भर के लिया है, इसको ऐड कर दिया है। यहाँ पर मैंने ये ली है सौंफ, तो ये पिसी हुई सौंफ है, इसके भी 4 चम्मच मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर मैं 2 चम्मच हल्दी का पाउडर यूज़ कर रही हूँ। आप जितनी मिर्च बना रहे हैं उस हिसाब से मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने आधा किलो मिर्च ली थी, उस हिसाब से मसाले डाले हैं मैंने। अगर आपको मसाले कम लगे तो आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर 2 से 2.5 चम्मच मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर डाला है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो यहाँ पर नमक हम अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। मैंने यहाँ 1 से 1.5 चम्मच भर के नमक डाला है, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना चाहिए, नहीं तो फिर बाद में अचार अच्छा नहीं लगता है। तो आप पहले कम डालें, बाद में टेस्ट कर लें, उसके बाद में इसमें ऐड कर दें। अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे ये सरसों का तेल। तो मैंने इसको गर्म नहीं किया है, ये कच्चा ही मैंने डाला है। कच्चे तेल का अलग फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ। तो इसको भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और यहाँ पर डालेंगे ये विनेगर। तो ये वाइट विनेगर है, ये बहुत कम खट्टा होता है इसलिए मैं इसकी क्वांटिटी ज़्यादा ले रही हूँ। अगर आपके पास वो घर में जो बनाया जाता है गन्ने के रस से, वो भी बहुत अच्छा होता है। अगर वो डाल रहे हैं तो आप थोड़ा सा ही डालें। अगर आप विनेगर नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें इस जगह पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं, उससे भी आपका अचार बहुत अच्छा बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे मसाले जो हैं बिल्कुल परफेक्ट हैं। अगर आपको कम लग रहे हों तो आप अपने अचार में और एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। तो इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मसाले जो हैं हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप इसे किसी चम्मच से ही या किसी हाथ में ग्लव्स पहन के ही करें, क्योंकि ये मिर्च बहुत तीखी होती है, बाद में हाथों में बहुत जलता है। तो इसलिए आप हाथ से डायरेक्ट नहीं इसको मिक्स करें। तो यहाँ पर मैं इसे ऐसी बड़ी चम्मच लेके इसको मिक्स कर रही हूँ। डायरेक्ट हाथ से ना करें, बहुत तेज़ जलता है बाद में। तो ये देखिए हमारा जो मसाला है मिर्च में अच्छे से कोट हो गया है। ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार होता है गाइस। आप इस अचार की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे आप स्टोर करके महीनों तक रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। बस आप इसमें हाथ का ज़्यादा यूज़ नहीं करें वैसे, नहीं तो जल्दी अचार ख़राब होने लगता है अगर आप हाथ से मिलाएंगे। तो यहाँ पर मैं इसे चम्मच से मिला के अच्छे से देखिए इसमें मसाले जो हैं अच्छे से मिल गए हैं। अब मैं इसको मैंने इसको ढककर 8 से 10 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था कि इसका जो भी थोड़ा बहुत पानी होगा ये छोड़ देगा, और अगर हमें बाद में मसाले इसमें लगेंगे कम तो इसमें ऐड कर दूँगी। तो ये देखिए अभी मुझे इसमें थोड़ा सा तेल और इसमें ऐड करूँगी। वैसे मसाले इसमें परफेक्ट हैं, हमें इतने ही मसाले चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं डालूँगी। तो एक बार इसे मिक्स कर लेते हैं और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल। तो यहाँ पर मैं सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। अगर आप सरसों का तेल नहीं खाते हैं तो आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं जो आप खाते हो। तो यहाँ पर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेल को, और हमारा अचार जो है वो बनकर रेडी है। ये बहुत ही जल्दी बनके रेडी होता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए हमारा अचार जो बनकर रेडी है, अब हम इसे एक कंटेनर में भर के रख लेते हैं। तो यहाँ मैंने इसको भरने के लिए ये जार लिया है।
और इसमें भर के रख देंगे। अगर आप इस अचार को किसी स्टील के बर्तन में मिक्स कर रहे हैं तो आप इसे 8 से 10 घंटे के लिए ना छोड़ें, डायरेक्ट इसको किसी डिब्बे में भर के तब रखें। यहाँ पर प्लास्टिक का टब यूज़ किया था इसलिए उसको मैंने छोड़ दिया था। तो यहाँ पर इसको मैंने सारा अचार जो है अपने बन्नी में भर लिया है और इसको भर कर रख देंगे। तो ये देखिए हमारा अचार जो है बिल्कुल रेडी है। इसको बीच बीच में आप हिलाते रहना, दिन में 1 से 2 बार, और आप महीनों तक इस अचार को खाइए, इंजॉय कीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और ये बहुत ही टेस्टी बनता है गाइस। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे वीडियो को फुल वॉच करने के लिए thank you so much. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.